आज हम इस श्रृंखला में जिस फल का वर्णन करने जा रहे हैं उसका नाम है सीताफल। जो बच्चे कमज़ोर हैं, हेल्दी नहीं हैं, ऐसे वे सभी बच्चे हैं जिनको गर्मी का रोग है, पेशाब में जलन होती है, acidity होती है, पित्त का नाश करता है, तो ऐसी सभी अवस्थाओं में हमें प्रयोग करना है सीताफल का। और ये फल अपने आप में बहुत ही दिव्य फल है। अभी इसका सीज़न चल रहा है, कुछ निकल चुका, कुछ चल रहा है, तो कई प्रदेशों में ये पैदा होता है। तो परमात्मा ने इतने फल हमको दिए हैं इस धरा के ऊपर, आप सोच नहीं सकते, क्योंकि यहाँ पर छः ऋतुएं होती हैं। अगर किसी आप दूसरे देश में जाएंगे तो वहाँ पर ठंड है तो पूरी ठंड चल रही है, अगर गर्मी है तो लोग तपत से मर रहे हैं गर्मी के कारण से, लेकिन भारत में ऐसा नहीं। यहाँ पर देखते हैं कभी गर्मी आते, कभी बरसात आते, फिर शीतकाल आता है, तो ये रूटीन चलता रहता है। तो छः छः ऋतुएं यहाँ पर होती हैं और हर ऋतु में अलग अलग प्रकार के फल होते हैं, जड़ी बूटियाँ होती हैं, तो उन सब का प्रयोग हम करते हैं। तो हम चर्चा कर रहे हैं आज सीताफल की, तो ये अपने आप में बहुत ही हेल्दी फूड है और इसका हमें प्रयोग करना चाहिए। जिन भाई बहनों को मधुमेह है, डायबिटीज़ है, वे भी इसका प्रयोग कर सकते हैं, वो डरे नहीं, क्योंकि इसमें फ्रैक्टोज होता है, ग्लूकोज नहीं होता। जिन फलों में ग्लूकोज की मात्रा अधिक पाई जाती है वहाँ पर शुगर का बढ़ने का खतरा हो जाता है, लेकिन इसमें ऐसा कुछ है नहीं। तो इसलिए मैं चाहूँगा जो भी भाई बहनें इसका प्रयोग करें, जिनको अम्लपित्त है, acidity बहुत ज़्यादा बनती है और जलन पैदा हो जाती है, ऐसी सभी अवस्थाओं में इसका हम प्रयोग कर सकते हैं। तो बहुत ही अच्छा फल है सीताफल और ये हेल्दी फूड है। उन बच्चों को भी खिलाएं जिनका वेट अंडर वेट है या जिनका पेट अच्छा नहीं रहता। ये रेचक भी है, पेट को भी साफ़ करता है। तो ऐसी सभी अवस्थाओं में हम सीताफल का प्रयोग कर सकते हैं। ये पौधा आप देख रहे हैं, बहुत ही सुंदर पौधा है। इस पर पत्तियाँ ऐसी लगती हैं जैसे अमरूद की पत्तियाँ हो, लेकिन अमरूद नहीं है, ये सीताफल है। तो इस सीताफल का हम प्रयोग कर सकते हैं और प्रयोग करने के बाद में अपने स्वास्थ्य को अच्छा बना सकते हैं, acidity को ठीक कर सकते हैं, अच्छी हेल्थ बना सकते हैं। हम अंडर वेट हैं तो वेट को बढ़ा सकते हैं और मधुमेह है तो एक अच्छा फल हमें खाने को मिलेगा। तो मैं चाहूँगा आप सभी भाई और बहनें इस फल का प्रयोग करें और आनंद में रहें।